Jai Hind aspirants, I Ruby Thakur welcome you to SSB Crack Exams channel and I am here with the new topic. और आज का जो टॉपिक है that is related to कि सुप्रीम कोर्ट ने POCSO एक्ट को थोड़ा सा और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया है एंड उसका रीज़न क्या है और क्या बदलाव किए गए हैं, तो चलिए जानेंगे डिटेल में। सो child pornography को पर्टिकुलरली लॉज टाइट करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नए फैसले लिए हैं एंड पर्टिकुलरली जो फैसला लिया गया है, चाहे वो चाइल्ड पोर्नोग्राफी को उसको देखने में या उसकी कोई भी वीडियोस अपने पास फोन या उसमें रखने के लिए और ना रिपोर्ट करने के लिए, मान लीजिए आपके पास बाई चांस आ जाती है ऐसा कुछ और आप उसको रिपोर्ट नहीं करते, तो हर एक चीज को सुप्रीम कोर्ट ने फाइन या सजा के लिए अब इंक्लूड कर दिया गया है। डन। तो जो 200 पेज का जजमेंट था, ठीक है, बेंच बैठा था, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे DY Chandrachud <coughs> जी और जस्टिस JB Pardiwala. Done. इन्होंने स्ट्रिक्ट इंटरप्रिटेशन किया है and particularly it is all on the storage of a child pornography. अब सुप्रीम कोर्ट के सामने केस क्या था? सो बेसिकली जनवरी 11 को क्या होता है, मद्रास हाई कोर्ट जो है क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स को क्वैश कर देती है एक मैन के ऊपर। सो उनके ऊपर एक इल्जाम था कि उन्होंने डाउनलोड किया और उनके फोन में जो है चाइल्ड पोर्नोग्राफी की जो वीडियो है उनके फोन में पड़ी थी। FIR file की जाती है, डन। और जो एक्यूज है उनको पॉक्सो के सेक्टर जो सेक्शन है 14 के अंदर ही बताया जाता है कि यस उन्होंने जो पोर्नोग्राफी का पर्पस है उसके अंदर जो चिल्ड्रन के, ठीक है, वीडियो रखी थी एंड ऑल, डन। और सेक्शन 15 जो थोड़ा सा और हार्श है उसके अंदर उनको नहीं डाला गया। रीजन ये था, हाई कोर्ट का कहना ये था कि उन्होंने जब ये पर्टिकुलर सिर्फ उनके फोन में एक वीडियो थी, बल्कि ना कि उन्होंने किसी बच्चे को इस चीज के लिए यूज किया था एंड this is जो प्रोविजन है उसको वायलेट नहीं करता है, इसलिए he will be termed under this section 14 only. Done. अब ये ही सब चीजें थी, जब ये हुआ उसके बाद ही सुप्रीम कोर्ट आता है बीच में। Done. Now court held that कि जो भी ऑफेंस POCSO एक्ट के अंदर होगा, ठीक है, it will be on, चाहे एक्यूज उसको ट्रांसमिट करता है या मटेरियल को पब्लिश करता है, और अगर इसके अगेंस्ट कोई एविडेंस नहीं है, डन, because जो उस टाइम पे मद्रास हाई कोर्ट ने कहा, उन्होंने यही कहा कि उन्होंने किसी बच्चे को यूज नहीं किया है, उन्होंने उस पर्टिकुलर मटेरियल को आगे नहीं किया है, तो कोई भी इस तरह का जो एविडेंस है उस एक्यूज के अगेंस्ट नहीं था, सिर्फ उनके फोन में वीडियो मिली है, इसलिए उन्हें सिर्फ सेक्शन 14 के अंदर ट्रायल किया दिया जाएगा, ना कि सेक्शन 15 के अंदर। आज तक अगर आप केसेस देखोगे तो देखिए 2022 में 14 और 15 के अंदर इंसिडेंट 696 थे, विक्टिम 703, 21 में 536, 540 विक्टिम्स हैं। 2020 में 584, 592 विक्टिम्स। आप देख सकते हो कि आधे केसेस, मतलब कुछ केसेस रिपोर्ट ही नहीं हुए हैं। 2018 में 812 केसेस थे, विक्टिम में 821 थे। ये एनसीआरबी की रिपोर्ट्स है। डन। अब देखिए ये सब होने के बाद सुप्रीम कोर्ट जो अब रूलिंग करता है, सुप्रीम कोर्ट ने जो रूल किया उन्होंने पोजेशन की डेफिनेशन में चेंज किया। जो मद्रास हाई कोर्ट का कहना था कि सिर्फ फोन में वीडियो थी, किसी बच्चे को यूज नहीं किया गया है, ना वीडियो को आगे ट्रांसमिट किया गया है, डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। सो इस this the reason कि हम वायलेट सेक्शन 15 के अंदर उनको ट्राई नहीं किया। तो सुप्रीम कोर्ट अब यहीं पे चेंज लेके आता है पोजेशन की डेफिनेशन को। अब इसके अंदर जो केसेस इन्वॉल्व होंगे, डन, तो उनका कहना यह है कि मान लीजिए फिजिकल पोजेशन जो है अगर वो नहीं, मान लीजिए आज आप एफआईआर करते हैं, डन, और आपके फोन में उस पर्टिकुलर टाइम पे जो है वो फिजिकल उसमें वीडियो अवेलेबल नहीं है, ठीक है, या उससे पहले भी आपके फोन में वीडियो नहीं थी, आपने कहीं से लिंक खोला, आपको किसी ने लिंक भेजा, तो एक टर्म यूज की गई है पावर टू कंट्रोल। हालांकि आगे जस्टिस पारदीवाला के बारे में बात की है, उन्होंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, सो उसके ऊपर बात करेंगे। अगर पावर टू कंट्रोल उस पर्टिकुलर वीडियो को या किसी मटेरियल को आपके ऊपर है तो भी आप उस कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे। कोर्ट ने इस चीज को टर्म किया है कंस्ट्रक्टिव पोजेशन, और उनका यह कहना यह है कि अगर कोई भी इस तरह के मटेरियल को व्यू करता है, देखता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है, डिस्प्ले करता है, तो भी जो एक्यूज होगा अंडर सेक्शन 15 उसको ट्राई किया जाएगा। और यही होता है सबसे बड़ा चेंज जो यहाँ पे मद्रास हाई कोर्ट ने कहा था कि सिर्फ वीडियो मिली थी, इस तरह का ऐसा कुछ नहीं है कि उन्होंने किसी बच्चे को यूज किया, तो यस वहीं पे सुप्रीम कोर्ट ने अब इस डेफिनेशन को भी चेंज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है व्यूइंग, डिस्ट्रीब्यूटिंग, डिस्प्लेइंग, ये हर एक चीज सेक्शन 15 के अंडर अब ट्रायल की जाएगी। जस्टिस पारदीवाला जो है, जो बेंच में थे, उन्होंने कुछ चीजें कही। उन्होंने कहा कि मान लीजिए एक ए है, वो रूटीन में इस तरह की जो पोर्नोग्राफी, चाइल्ड पोर्नोग्राफी की वीडियोस हैं ओवर the internet वो देखते हैं, बट कभी भी वो डाउनलोड नहीं करते हैं, उसका स्टोरेज नहीं करते हैं, डन। लेकिन उसके बाद भी जो ए है वो पोजेशन के अंदर आएगा इस तरह की मटेरियल को लेके, because उसको इंटरनेट में देखना, उसको सर्च करना, ठीक है, हर एक उसको एनलार्ज, वॉल्यूम इंक्रीज जो भी था उसको ब्राउज करना जो है, that was all under his control and that is the reason कि yes he will be termed under this constructive possession. तो सेक्शन 15 के अंदर वो भी आएंगे, बेशक आपने डाउनलोड नहीं किया, स्टोर नहीं किया, but yes you are viewing that particular material, so yes on that note you will be under this possession of the section 15।
एक और उन्होंने इलस्ट्रेशन दिया कि मान लीजिए एक इंडिविजुअल है, ठीक है, बाहर से उनको ए और बी का उन्होंने एग्जांपल लिया था कि एक इंडिविजुअल है वो दूसरे के फोन पे, मान लीजिए ए है, there is individual ए, उसके फोन पे एक लिंक आता है अननोइंगली कहीं से जो बी भेजता है, तो ए ने जो लिंक जैसे वो क्लिक करेंगे और उस पर देखते हैं कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी की कोई वीडियो है एंड उस पर्टिकुलर पे वो उसे क्लोज भी कर देते हैं, डन। अब मान लीजिए वो क्लोज कर देंगे तो वो कंस्ट्रक्टिव पोजीशन के अंडर तो नहीं आएंगे, ठीक है जी, because उन्होंने क्या है उसको डिलीट किया, डिस्ट्रॉय किया, जो भी है, but yes he will not come under this particular possession. लेकिन अगर वो इस पर्टिकुलर चीज को आगे रिपोर्ट नहीं करते हैं अथॉरिटीज के अंदर, फिर क्या होगा, फिर उनके ऊपर भी फाइन लगाया जाएगा। Because एक मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि रिपोर्टिंग के ऊपर भी अब बात की जाएगी कि अगर मान लीजिए आपके फोन में गलती से इस तरह का कोई लिंक भेज दिया जाता है एंड आप उसके बाद उसको खोल के आपने खोल दिया, उसको बंद भी कर दिया, बट आप उसको रिपोर्ट नहीं करते हैं अथॉरिटीज के लिए, so this is the 5000 rupees fine. और अगर इस तरह का ऑफेंस दूसरी बार फिर से होता है तो 10,000 तक का फाइन जो है इसके अंदर बोला गया। सो ये कुछ इलस्ट्रेशंस थी जो कि पर्टिकुलरली Supreme Court ने दी थी, जस्टिस पारदीवाला ने बेसिकली। डन। कोर्ट इसके अंदर एक और हेल्प करता है कि अगर कोई भी ऑफेंस जो कि सेक्शन 15 के अंदर हो, ठीक है, अगर मान लीजिए जब एफआईआर फाइल की जाती है और एक्यूज के फोन के अंदर इस तरह का कोई भी मटेरियल उस टाइम पे नहीं पाया जाता है, तो इसके मतलब ये नहीं है कि वो इस पोजीशन से या इस सेक्शन से छूट जाएंगे। अगर किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे उनके फोन में वो था, डन, और किसी के पास उसका सबूत है जो भी है, whatever the thing is, और जब एफआईआर फाइल हो रही मान लो उससे पहले उन्होंने डिलीट भी कर दिया, then also उनको ट्राई किया जाएगा इस पर्टिकुलर के अंदर, डन। और कोर्ट का कहना यह है कि person immediately after storing and watching child pornography in his mobile phone deletes the same before an FIR could be registered could be still found liable. तो यस, अगर मान लीजिए किसी के पास वीडियो आई, डाउनलोड की, उन्होंने देख लिया और उसका डिलीट भी कर दिया, लेकिन जिस टाइम पे एफआईआर फाइल और उनके फोन में नहीं भी पाया जाएगा, then also he will be liable under this section. तो ये सब चीजों के साथ जो POCSO एक्ट है पर्टिकुलरली बहुत स्ट्रेंथन अप कर दिया, no doubt it is needed actually, जिस हिसाब से हम केसेस देख रहे हैं एंड जो ब्राउजिंग चल रही है, so yes this particular things are. तो अब बेसिकली इन एनी केस अगर कहीं से भी आप, चाहे वो देखने के ऊपर हो, ब्राउजिंग के ऊपर हो, चाइल्ड पोर्नोग्राफी के ऊपर अगर कहीं पे भी कुछ ऐसा पाया जाता है, so yes sir directly it will be under the section 15। और ये सारा केस स्टार्ट हुआ था मद्रास हाई कोर्ट के, जब उन्होंने कहा कि यस सेक्शन 15 के अंदर वो अप्लाइड नहीं होते, रीजन बीइंग उनके फोन उन्होंने करना डिस्ट्रीब्यूट की ना कुछ, done. So that was the whole idea behind this and जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आती है। Now on your screen we are having the courses for the SSB interview. हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं। साथ ही we are having the courses for NDA CDS AFCAT, हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। And these are the courses NDA CDS AFCAT, आप वेबसाइट पे जाके आप ब्राउज कीजिए, you will be getting all the courses. And जब भी आप एनरोल करें उस टाइम पे discount code is Warrior 10, आप जैसे इस कोड को यूज करेंगे will be getting the 10% off. So that's all for the day. Thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSB crack exams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।